हनुमानगढ़ी के महंत महंत Raju Das हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। तमाम मुद्दे हैं, उन पर बात करने वाले हैं हम उनसे। सर, प्राण प्रतिष्ठा 22 तारीख को हो रही है, प्रधानमंत्री जी का आगमन हो सकता है सबसे पहले हनुमानगढ़ी में, क्योंकि मान्यता यह है कि जब तक हनुमान जी का के दर्शन नहीं होते तब तक भगवान राम आशीर्वाद नहीं देते किसी को। तो क्या लग रहा है कि यहाँ पे तैयारियाँ हैं आप लोगों की तरफ से?
राम द्वारे तुम रखवारे, होत ना गया बिन पैसा रे। सिद्धपीठ Ayodhya हनुमानगढ़ी में हनुमान जी महाराज राजा के रूप में विराजमान है। डेली लाखों भक्त आते हैं, उसकी सारी मनोकामना को हनुमान जी महाराज पूर्ण करते हैं। किसी भी प्रकार से वो व्यक्ति आता हो, उसकी सारी कष्ट को दूर करते हैं। रही बात माननीय मोदी जी का, मोदी जी जब भव्य दिव्य नव्य भूमि पूजन मंदिर बनने के लिए था, उसमें पहले हनुमान जी महाराज का दर्शन करने के बाद राम जन्मभूमि गए थे। वो स्वतंत्र हैं, जैसा उनके पास समय हो, समय हो तो जरूर वो आए, नहीं समय हो तब भी कोई बात नहीं, क्योंकि एक बार वो पहले अर्जी लगा चुके हैं, इसके नाते कोई समस्या नहीं। दूसरी बात, Ayodhya डेवलपमेंट, Ayodhya विकास, Ayodhya भव्य दिव्य नव राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण भूतो न भविष्यति, कल्पना नहीं किया था। इसलिए क्योंकि विपक्षी का जो चालो चरित्र, जो चेहरा अभी देखने को मिल रहा है, इससे आप कल्पना कर सकते थे क्या कि ये कभी मंदिर निर्माण में सहयोग करते, क्योंकि इन्होंने कभी किया नहीं। कोर्ट के आदेश आने के बाद भी ये क्या कहते कि लैंड आर्डर हम मेंटेन नहीं कर पाएंगे, देश में दंगे हो जाएंगे, इसके नाते मंदिर का निर्माण नहीं हो सकता। ये विपक्षी कहते, मैं गारंटी के तौर पर आपको कहता हूं, क्योंकि मैं पूछना चाहता हूं विपक्षी गणों से कि आज इस प्रकार के शब्द, इस प्रकार से अमर्यादित भाषा जो सनातनियों को अच्छा नहीं लगता है, फिर भी मेरे ऊपर ये थोपते रहते हैं। अगर इनके अंदर बल हो, दम हो, अन्य मजहब के बारे में एक भी टीपा टीका टिप्पणी करके दिखा दें, इनको औकात अपनी पता चल जाएगी।
नहीं, इस पे तो इस पे चर्चा करेंगे हम आपसे बाद में। आ, ये बताया जा रहा है कि राम मंदिर का जो निर्माण हो रहा है, परिसर का जो निर्माण हो रहा है, वहाँ पर महर्षि वशिष्ठ, महर्षि वाल्मीकि, विश्वामित्र, महर्षि अगस्त्य, इनकी सबकी भी मंदिर बनाए जाएंगे किनारे किनारे, ताकि भगवान राम पर इनका, इन सब गुरुओं का आशीर्वाद जो है वो बना रहे।
देखिए, Ayodhya में चौदह कोसी, चौरासी कोसी, पंचकोसी, Ayodhya पंचकोसी के अंतर्गत Ayodhya में तमाम ऋषि मुनि महात्मा आसपास जन्मस्थली है। पहले से मंदिर बना हुआ है, अब सरकार प्रयास कर रही है उसका पुनरुद्धार करने की कार्यक्रम चला रही है, काम भी चल रहा है। एक एक तालाबों का, कुंडों का मंदिरों का साठ साठ लाख एक एक करोड़ बजट सरकार अलॉट कर चुकी है, उस पर काम भी चल रहा है। इसके अलावा चौदह कोष के अंतर्गत जिसने ऋषि मुनि महात्मा देवी देवताओं के जन्मस्थली है, उसका पुनरुद्धार, कायाकल्प, उसको डेवलपमेंट करने का कार्यक्रम Ayodhya से लेकर चित्रकूट तक जो प्रयास है सरकार की, सरकारी मिशनरी की, योगी जी की, मोदी जी का, जो परम वैभव तक Ayodhya को पहुंचा जाए, वो पौराणिक Ayodhya, वो राम समकालीन Ayodhya, वो त्रेता युगन Ayodhya कैसे बनाया जाए, डेवलप तो किया जाए लेकिन पौराणिकता को बरकरार रखते हुए डेवलप किया जाए, तो मुझको लगता है ये चार चांद जो है लगने का, लगाने का प्रयास है। और रही परिसर में, परिसर में जितने राम भक्तों ने प्राणों की आहुति दी है उनकी भी मूर्ति बनाई जाएगी। ऋषि मुनियों के अलावा जिन जिन लोगों की योगदान रहा है, संघर्ष किया है, उनकी भी मूर्ति बनाई जाएगी। अभी उसमें वक्त लगेगा क्योंकि सड़सठ एकड़ जमीन सरकार ने दी, उसके उसके बाद हमने 104 एकड़ तक उसको पहुंचाया है। वो परिसर बहुत जबरदस्त है, डेवलपमेंट करने में।
कितने लोगों की ऐसी मूर्तियां लगाई जाएंगी जिनको जो क्या आ, उस वक्त जब आ, श, जो शहीद हुए थे ये कहा जाए उनकी मूर्तियां लगाएंगी, लगाई जाएंगी, जो बाबरी विध्वंस के वक्त जो है वो मारे गए थे उनकी मूर्तियां लगाई जाएंगी?
नहीं नहीं, बाबरी विध्वंस तो हमको लगता है सड़सठवां बार युद्ध में हुआ है। कितनी बार, छिहत्तर बार वहां युद्ध हो चुके हैं। छिहत्तर बार में जिसने शुरुआत किया था वहां से हम लोग शुरुआत करेंगे, जिन्होंने संघर्ष किया था वहां से शुरुआत करेंगे, जिन्होंने योजना बनाई थी वहां से शुरुआत करेंगे, जिन्होंने प्राणों की आहुति दी थी वहां से शुरुआत करेंगे। रही बात लोकतांत्रिक व्यवस्था में भी कुछ लोगों की हत्या हुई डेमोक्रेसी में, जहां पर राजा बनने के बाद जहां संविधान का राज चलता हो, फिर भी मुल्ला मुलायम सिंह जी के द्वारा गोली चलाई गई। कितनी दुर्भाग्यपूर्ण था। एक राजा का परम कर्तव्य होता है जनता का हित करते हुए कार्य करना, गोली नहीं मार देना, गोली नहीं चला देना। अगर तत्काल में राम जन्मभूमि मंदिर पर ऐसी घटना हुई होती तब तो मैं मानता। राम जन्मभूमि से दूरी हनुमानगढ़ी की एक किलोमीटर, यहां लोग गोली खाए। राम जन्मभूमि से दूरी शहीद गली की डेढ़ किलोमीटर, यहां लोगों ने गोली खाई। राम जन्मभूमि से दूरी नया घाट तीन किलोमीटर, वहां लोगों ने गोली खाई। राम जन्मभूमि से दूरी राम की पैरी, जहां खून की नदी बह गई, वहां गोली खाई। मेरा कहने का मतलब है कि आपसे जो लड़ने वाला था, क्या उसके पास असलाहे थे क्या? वो आपका नुकसान पहुंचा पा रहा था क्या? नहीं था। क्या इलायची दाना, लैया दाना, सत्तू, नींबू, मिर्चा, नमक, उसे आप मर जाते क्या? आपके सिपाही मर जाते क्या? कहीं दिखाओ, कोई डंडा भी नहीं था, ढेला भी नहीं कोई फेंक रहे थे, आपने गोली मार दी। कितनी दुर्भाग्य की बात है, निंदनीय बात है। लेकिन दुख है कि आप लोग अभी भी राजनीति पर तुले हुए हो। मुझको लगता है कि रहा न कुल कोई रोवनहारा, ये स्थिति उत्पन्न हो जाए आप लोगों की।
शुक्रिया बहुत बहुत। Raju Das जी से बात किया हमने, उन्होंने तमाम बातें बताई और कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर निर्भर करता है कि वो हनुमानगढ़ी पहले आएंगे या नहीं आएंगे, क्योंकि वो पहले ही अर्जी लगा चुके हैं और अपनी यहाँ पर जो दर्शन कर चुके हैं और साथ ही साथ मंदिर परिसर में उन तमाम लोगों की भी मूर्तियाँ लगाई जाएंगी जिनको मंदिर को बनाने के लिए जिन्होंने योगदान दिया था। कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, Ayodhya.